अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। आज हम बनाएँगे tamatar aur pyaz ki chatni, जिसके लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, गैस को ऑन कर दिया और तेल डालना शुरू कर दिया है। तेल यहाँ पे मैंने 150 ग्राम डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें लहसुन डाल दूँगी, बारीक कटे हुए लहसुन। इसे लाल कर लेना है, आहिस्ता चला लें। जैसे ही लहसुन लाल हो जाएंगे मैं इसमें प्याज डाल दूँगी, लाल मिर्ची डाल दूँगी। बारीक कटे हुए sukhe laal mirch डाल देना है। इसे भी लाल होने दें, इसे भी अच्छे से चला लें। जैसे ही ये लाल हो जाएंगे मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। प्याज यहाँ पे मैंने 250 ग्राम लिए हैं, बारीक काट लिए थे। इसे भी चला लेना है। स्पैचुला के सहारे से आहिस्ता आहिस्ता चला लें, गैस को तेज़ ही रखना है। इसे जब तक पकाएं जब तक ये लाल ना हो जाए। प्याज अच्छे से पक जाने चाहिए। जैसे ही प्याज पक जाएंगे और लाल हो जाएंगे मैं इसमें टमाटर शामिल कर दूंगी। अच्छे से पका लें। प्याज का कलर यहाँ ब्राउन हो रहा है। प्याज को बीच-बीच में चलाते रहिए ताकि ये जले नहीं। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी 500 ग्राम टमाटर। मोटा-मोटा काटा है, ज़्यादा बारीक नहीं है। इसे आहिस्ता चला लें। अब कुछ मसाले इसमें शामिल करेंगे। आधा चम्मच पिसा हुआ लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार आप डालिए। मैंने यहाँ पे 1 चम्मच नमक डाला है। टमाटर खट्टे होते हैं, इस वजह से नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है इसमें। 1 चम्मच भर के नमक। अच्छे से चला लें। जैसे ही हम टमाटर में नमक डालते हैं टमाटर गलना चालू हो जाते हैं। अच्छे से चला लें। अब यहाँ पे मैं शामिल करूँगी आधा चम्मच haldi powder, और आधा चम्मच कस्तूरी मेथी जो कि हाथों से मैश कर लें और इसे डाल दें। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और सबको चला लें। अच्छे से चला लेना है, गैस को मीडियम कर दें। मैंने इसको चला लिया है, अब इसे ढक के पका लेंगे। पानी यहाँ पे नहीं डाल, गैस को मीडियम ही रखें और इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए पका लें। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तेल ऊपर आ चुका है। मैं इसे अच्छे से चला लूँगी। टमाटर बिल्कुल गल चुके हैं, ऑयल ऊपर आ चुका है और मसाला बिल्कुल पक चुका है। अच्छे से इसे चला लेंगे। आप यहाँ पे हरी धनिया भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है, ये ऑप्शनल है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट्स ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं इसे सर्व कर लूँगी। आप इसे रोटी से, चावल से भी खा सकते हैं और 10-15 दिन के लिए रख के भी खा सकते हैं। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। देखिए ये बहुत अच्छी बनी है। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।